इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा था प्रीमियम सर्विसेस पे रेजिटेशन कैसे करें LIC की प्रीमियम सर्विस कैसे लिए प्रीमियम सर्विस लेना बल्कुल असान था और एक बार आपने प्रीमियम सर्विस ले लिया तो friends आप घर बैठे अपने LIC's policy को हर तरीके से manage कर सकते हैं अब उसमें आप क्या कर सकते हैं जैसे आपको online payment करना हो online payment आसाने से कर सकते हैं policy schedule आपको देखना हो कि policy में क्या-क्या है आप वहाँ पर देख सकते हैं policy का status क्या है आप अपने हाथ से देख सकते हैं अपने laptop पर देख सकते हैं bonus कितना बना है आज कर बहुत सारे call आते हैं आपके पास आपके bonus यतने बने हैं आपका agent खा गया तो आप वहाँ पर check कर सकते हैं जबकि ऐसा कोई agent आपके पैसे को नहीं खा सकता इस misguiding वाले call से आप दोर रहेंगे bonus status आप चेक कर सकते हैं loan अगर आपने लिया हुआ है या loan आपको लेना है loan status भी आप चेक कर सकते हैं कि आपको कितना loan मिल सकता है अगर आपने कोई claim raise किया हुआ है claim status भी आप चेक कर सकते हैं आपकी policy lapse हो गई है आपने policy का premium pay नहीं किया है और आप की policy lapse mode में है, आप revive करना चाहते हैं, तो आप वहाँ पर revival quotation में निकाल सकते हैं, कि आपको आज अगर policy start करना हो, तो कितना आपको premium pay करना है, premium का कब due है, कब आपको premium pay करना है, उसका calendar आप देख सकते हैं, अगर आपने premium pay किया है, और साल के अंद में आपको premium pay certificate देना ह जाने की जरूरत नहीं है, claim जैसे आप survival benefits होता है, money back आपकी पास आते रहता है, money back कब आ रहा है, उसके details भी आप देख सकते हैं, आपने कोई policy पर claim है, तो आप वहाँ पर history उसका check कर सकते हैं, policy bond अगर आपकी पास miss हो गया है, गुम हो गया है, या policy की details आपको नहीं मिल रह तो आप अपने policy की copy वहाँ पर bond की copy आप देख सकते हैं, image वहाँ से निकल सकते हैं, और अगर आपको कोई problem है, या आपको कोई changes करना है, address change करना है, आपको bank update करना है, आपको plan update करना है, इस सारी चीज़े एक बार अगर आपने premium service पर रेइश्टराड कर लिया, तो easy है, सारी चीज़े को पड़ा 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 कैसे अपने हाथों से कर सकते हैं, इसके लिए हम चलते है, liceindia.in के site पर, liceindia.com के site पर, और जब आप liceindia.com साइट पर जाएंगे, तो आपको यह options मिलेगा, जहां पर आपको customer portal पर रेइश्टराड करने का, रेइश् नए page पर खुल जाएंगे, जहां पर premium page services है, अब यह complete करने के बाद, आपकी पास यह page आ गया, अब हमने, पिछली बार, आपको देखा था, कैसे premium service पर रेइश्टराड करें, तो हम एक बार देख लेते, premium service पर रेइश्टराड, अब premium service पर जैसे रेइश्टराड कर तो आपकी पास यह policy देखने शुरू हो जाएंगे, जो आपकी policies है, simple, अब आपको, अगर इस policy पर कोई claim है, तो आपको देखेगा कोई claim है, कोई claim नहीं है, इस पर कोई claim है, तो आप simple click कीजिए, कोई claim नहीं है, ठीक है, उसके बाद policy proposal image, अगर आपकी पास, जैसा मैंने प page खुलकर आ जाएगा, और वहाँ पर आपकी policy की copy आपको available हो जाएगा, जहां से आप देख सकते हैं, उसी तरह से proposal image, अगर आपने जो policy भरा हुआ है, policy की जो form भरे हुए, वो policy की forms भी आप यहां से देख सकते हैं, जैसे आपकी यह देखिए, पूरा policy की bond copy आपके पास system प मिलेगा, हम एक बार देख लेते हैं, जहां पर हमारे पास online services है, online payment में आप कर सकते हैं, उसके पाद policy status की बात करें, policy status भी आप चेक कर सकते हैं, देखिए हम आगे चलते हैं, यहां पर all policies आप देख सकते हैं, और all policies में जाकर आप premium cup cup due है, premium due form और सब कुछ आप यहां पर द premium service पर restore कर लेंगे, तो यह सारी चीजे आपको असानी से मिल जाएगा, दूसरा आम कल जो बात कर रहे थे कि आपको लोन लेना हो, तो अब आपने premium service पर restore कर लिया है, तो simple आपको loan पर जाना है, loan पर जाएंगे, तो यह सारी चीजे आपके सामने आएगा, यहां पर agree करना है और submit proceed करना जैसे proceed करेंगे आपकी पास OTP आएगा आपको OTP डालना है और फिर आपकी पास detail आजाएगा कि आप कितना loan ले सकते हैं क्योंकि मुझे loan नहीं लेना इसको मैं process नहीं करता है उसी तरह से change of address करना है तो आप घर बैठे अपने address को change कर सकते हैं simple आप change of address कीजिए accept कीजिए और proceed कीजिए आपकी पास OTP आएगा verify कीजिए उसी तरह से change of mode, change of mode क्या होता है policy अगर जैसे महान लेजिए आपकी quarterly चल रही है आप हर तीन महिने पर बे करकर ठक गए हैं आप चाहते हैं किसको yearly कर दो या half yearly कर दो तो change of mode आप यहां से आसानी से घ करना है तो आप उसको online shift कर सकते हैं उसी तरह से pan data आपको update करना है तो आप simple यहां पर click कीजिए proceed कीजिए और कर सकते हैं इसके साथ आप और भी सारे facilities का फायदा ले सकते हैं जिसमें आप basic services में चले जाए और आपकी पास कई सारी चीज़े हैं जैसे revival quotations आपको policy अगर आप अच्वotz आपने किया हुआ उसका अप statement निकाल सकते हैं लोन status check कर सकते हैं claim status आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं आपकी पास कोई और policy एक पर policy status भी आप हपर check कर सकते है Spy प्रेमियम केलेंड़र जो मैं बोल रहा था कब आपको प्रेमियम देना है ये प्रेम्यम आपका यरली है और कब देना है 28 को पेमेंट करना है ये premium आपका yearly है यह 28 की payment करनी है तो इस type से आप यहाँ पर check and pay कर सकते हैं और simple आप pay कर सकते हैं इस type से आप यह देख सकते हैं जुलाई में इसकी payment है इसी तरह से आपकी premium calendars भी आपको पास available रहेगा online payment receipt भी आप यहाँ से निकाल सकते हैं आपने कई पहले payment किया है तो आप असान अगर आपके पास कोई problem है कोई ग्रिवेंस है जिसको आपको request करना है तो आप simple लेखे इस policy पर काई सारे ग्रिवेंस रेज की हुए और इसके सब के LIC ने reward भी किया हुआ है कि आपका क्या complain है और उसको close किया है क्योंकि इनको 24 hours में close करना जरूरी है तो इस type से आप user ID password नहीं बनाया तो मेरे दूसरे वीडियो में जाईए और बनाईए अपने उसके बोनस आपका चला गया आपका यह हो गया उसके आप नहीं जाएंगे और अपनी policy की सारी status घर बैठे LIC की website या LIC का अपना app mobile app से घर बैठे देख सकते हैं सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि मैं बहुत जल्दी आपकी पास online आ रहा हूं और आप मेरे से online चैट कर सकते हैं बात कर सकते हैं और अपने क्यूरीज को सॉल्व कर सकते हैं थैंक्स लॉट कीप वशीग